Hi guys this is YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल और डिटेल्स वाली लिस्ट में ALOK INDUSTRIES का नाम सबसे पहले चल रहा है और क्यों ना चले, क्योंकि तीन रुपये अस्सी पैसे से, जी हाँ तीन रुपये अस्सी पैसे से तेईस रुपये पचास पैसे तक की जर्नी इस स्टॉक ने अपर सर्किट पे आ, पार की है। लगभग ऑलमोस्ट आपका पैसा एट टाइम्स हो चुका है, एट एक्स, ठीक है, एट एक्स हो चुका है, एट टाइम्स हो चुका है। तो और दो टाइम्स मतलब लगभग लगभग तीस रुपये से थोड़ा सा ज़्यादा स्टॉक का प्राइस होने से आपका पैसा दस गुना हो जाएगा। तो कमाल का रिटर्न्स, कमाल की जर्नी ALOK INDUSTRIES की, और आगे भी शायद ये जर्नी कंटिन्यू रह सकती है, ठीक है। देखिए चार लाख अड़सठ हज़ार करोड़ शेयर्स की ट्रेड हुए हैं, मतलब बायर्स और सेलर्स पे अगर कंपेयर किया जाए तो सेलर्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे। तीस लाख शेयर्स अभी भी बिड में पड़ा हुआ है, कल भी अपर सर्किट लगेगा और अपर सर्किट लगने के बाद दिन भर में अगर ट्रेडिंग इसी वॉल्यूम पे, इसी शेयर्स की क्वांटिटीज़ पे होंगी तो स्टॉक पे क्या हो जाएगा, फिर से कल अपर सर्किट में ही रहेगा। मुझे ऐसा लगता है कि थर्टी रुपीज़ तक, पहले तो पच्चीस रुपये का टारगेट था बीस के बाद, अब ये टारगेट तीस रुपये की ओर जा रहा है। तीस रुपये पे अभी हम लोग फोकस करेंगे, फिर आगे देखेंगे कि आगे क्या निकल के आता। तो थर्टी रुपीज़ के टारगेट के लिए इस स्टॉक पे अभी हम लोग कंटिन्यू इसे ट्रैक करते जाएंगे। अगर डेटा की बात की जाए तो डेटा ऑन एन एवरेज एकदम उसी लेवल पे है जैसा कि चार से पाँच दिन पहले NSE पे था। चार लाख अड़सठ हज़ार करोड़ की ट्रेडिंग हुई है, वही चार लाख चालीस हज़ार, पचास हज़ार, चार लाख इसी के आसपास में ट्रेडिंग हो रही है और तीस लाख के आसपास में शेयर्स की बिड्स बायर्स पे पड़े रह रहे हैं। तो ये NSE पे थोड़ा थोड़ा हम लोग को ये चीज़ समझ में आया। चलिए देखता हूँ BSE पे क्या हुआ। तो देखिए BSE पे लगभग पच्चीस रुपये का टारगेट अचीव हो चुका है। BSE पे पच्चीस रुपये का टारगेट अचीव हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए चौबीस रुपये पैंसठ पैसे का। तो कल यहाँ पे भी अपर सर्किट आपको देखने को मिलेगा और सुबह सुबह। और देखिए इसी कम, इसी चीज़ की के लिए मैं BSE पे आया हूँ कि आज अभी इस स्टॉक पे BSE पे सर्किट खुला था, ठीक है। BSE पे सर्किट खुल गया था अपर सर्किट्स के बजाय जगह पे यहाँ पे स्टॉक थोड़ा सा नीचे आया था, वॉल्यूम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो जिन्होंने भी इस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट पे अपनी बाइंग पोजीशन लगाई होगी, ये यहाँ पे बाई हो चुका था, ठीक है। और पच्चीस रुपये का ऑलमोस्ट टारगेट इसने अचीव किया, जो हमने आपको थंबनेल पे बहुत सारे वीडियोस पे दिया था कि पच्चीस रुपये का टारगेट यहाँ पे अचीव हो सकता है। देखिए काफ़ी ज़्यादा सेलर्स रहते हैं बाई BSE पे, माने BSE पे सेल करने के लिए, क्योंकि प्राइस का गैप है। आपको मैंने पहले भी कहा है कि NSE और BSE में लगभग एक रुपये से ज़्यादा ज़्यादा की प्राइस गैप है। तो यहाँ एक रुपये पंद्रह पैसे की, देखिए यहाँ पे दो करोड़ पंद्रह लाख सत्तर हज़ार शेयर्स की सेलिंग हुई है। मतलब BSE पे माल बेचा गया है और माल को फिर से इतना 85% डिलीवरी पे गया है। तो ये एक दिन या दो दिन आपको ऐसा दिख सकता है, शायद एक दिन तो दिखना चाहिए, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंजेस पे बहुत ज़्यादा गैप रहने से स्टॉक पे क्लियरली आप समझ रहे होंगे कि कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है और लोगों को प्रॉफिट तो हो ही रहा होगा। एक रुपये पंद्रह पैसे का गैप हो चुका आप देख पा रहे होंगे। तो ये आपको एक हो सकता है कि अपर सर्किट और लोअर सर्किट का सीन देखने को मिले। मैं हर एक वीडियोस पे कह रहा हूँ और आज भी कह रहा हूँ, क्योंकि ऐसा पहले भी बहुत बार हो चुका है ALOK INDUSTRIES पे, ठीक है ना। ALOK INDUSTRIES पे पहले भी बहुत बार हो चुका और आपने देखा होगा। तो इस चीज़ के लिए टेंशन नहीं लेना है कि स्टॉक एक्सचेंज पे BSE पे आज सर्किट खुल गया था, तो सर्किट खुलने की वजह कुछ भी हो सकती है। तो चलिए पच्चीस रुपये के टारगेट तो ऑलमोस्ट अचीव हो चुका, आगे हम लोग तीस का देखेंगे और कल देखिए क्या होता है ट्रेडिंग सेशन पे, तो आगे हम लोग तैयारी करेंगे। तीस रुपये पे एक हर्डल है, बहुत पुराना हर्डल है, मतलब तीस रुपये के प्राइस पे बहुत बार स्टॉक मूवमेंट वहाँ पे कंसोलिडेट किया है, बहुत ही पहले का 2010 या 2009 का डेटा है, तो उसी प्राइस पे पहुँचने वाला है स्टॉक। तो वहाँ पे एक बार ये स्टॉक रेजिस्टेंस फेस कर सकता। मैं, आ, मैं फिर से कहता हूँ वीडियो पे कि आपको स्टॉक को सेल करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जो आगे हो सकता है उस चीज़ की बात कर रहा हूँ। मेरा काम है ये, ये ऐसा ना सोचिएगा कि मैं स्टॉक को सेल करने कह रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग पैनिक सिचु-, पैनिक में कंडीशन पे आ जाते हैं, तो ऐसा ना करें, ठीक है। तो इस वीडियो पे मैं इतना ही कहूँगा। कल का डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, कल देखना बहुत ज़रूरी होगा कि BSE पे क्या होता है। चलिए मैं मिलता हूँ कल एक बार फिर से ALOK INDUSTRIES के रिगार्डिंग। इस वीडियो पे इतना ही। आ, कल वाली वीडियो में कुछ और डेटा देखने को मिल सकता है, क्योंकि आज सर्किट खुला था अपर सर्किट BSE पे, तो कल तक का इंतज़ार करें, कल देखिए क्या होता, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए एंजॉय कीजिए। अभी कुछ खबरें और भी बाहर पे फ्लैश हो रही हैं कि 1.5 मतलब 1.5 लाख पीपी या एन नाइन्टी फाइव मास्क बनेगी, ऐसा फेसबुक पेज पे ALOK INDUSTRIES का कहा गया। तो उस पेजेस पे बहुत ज़्यादा कंफर्मेशन नहीं, जब तक कंपनी के ऑफिशियल, ऑफिशियली कोई चीज़ क्लियर नहीं करती है तब तक मैं इस चीज़ को अपने चैनल पे आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगा। काफ़ी लोगों ने हमें, आ, लिंक भेजा है, मैंने चेक किया है, सभी को thank you कहूँगा कि उन्होंने इस चीज़ को हमारे तक पहुँचाया, बट जब तक ऑफिशियली नहीं आता तब तक किसी तरह की कोई कमेंट नहीं। चलिए thank you.